Rajasthan की तरफ आते हैं। जो तीसरे चरण का मतदान है तेईस अप्रैल को होना है। चौथे चरण में Rajasthan में उनतीस अप्रैल को मतदान होगा। इसमें प्रदेश की लोकसभा की तेरह सीटों पर वोट डाले जाएंगे।
जी।
इन्हीं तेरह सीटों में से एक लोकसभा क्षेत्र है Ajmer. क्या है Ajmer में चुनावी घमासान, बताएं अनिल जी।
देखिए, Ajmer पहले बड़ी अच्छी प्रो congress सीट थी। मुकुट बिहारी लाल भार्गव दो बार जीते, उनके भतीजे दो बार जीते विश्वेश्वरनाथ भार्गव, फिर आचार्य भगवान देव भी जीते, विष्णु modi भी जीते।
जी। जी।
पर बाद में रासा सिंह रावत ने इसको, श्रीकरण शारदा ने पहले सेवेंटी सेवन की जनता आंधी में तो सभी उड़ गए थे, तो श्रीकरण शारदा जो हरविलास शारदा के परिवार से थे, जिन्होंने शारदा एक्ट बनाया, उनके परिवार से थे, तो वो एमपी बने सेवेंटी सेवन में।
जी सही। जी।
लेकिन उसके बाद अस्सी में वापस congress के पास चली गई सीट। फिर विष्णु modi भी जीते, लेकिन उसके बाद ये काफ़ी समय से bjp पास रही। रासा सिंह रावत यहाँ पांच बार एमपी बने, उसमें एक बार उनको प्रभा ठाकुर ने हराया था, जो बाद में राज्यसभा की मेंबर भी रही, कवयित्री हैं प्रभा ठाकुर, Ajmer की रहने वाली थी। हालांकि पाँच हज़ार वोट से हरा पाई थी और वो उस परिस्थिति में हराया जबकि उनकी खुद की जाति के समूह के उनके वोट कोई पाँच हज़ार भी नहीं होंगे Ajmer कौन तो भी पाँच हज़ार से हराया था उन्होंने रासा सिंह रावत को।
जी।
लेकिन इस अब प्रो bjp कॉन्स्टिट्यूंसी माना जाने लगा और पिछली बार सांवरलाल जाट वहां से जीते थे, पर उनका निधन हो गया और उनके निधन के बाद जब उपचुनाव हुआ तो ये सीट congress ने जीत ली।
जी।
ऐसे नहीं जीती बल्कि रघु शर्मा आठों विधानसभा क्षेत्रों में विजयी रहे थे, तो आठों सीटों पर bjp की पराजय थी।
जी।
लेकिन विधानसभा चुनाव हुआ, इसमें चार सीट वापस bjp ले गई, दो सीट बागी ले गए निर्दलीय, एक congress का बागी बाबूलाल नागर दूदू से, एक bjp का बागी सुरेश टांक किशनगढ़ से, और दो congress ने जीती रघु शर्मा केकड़ी से और मसूदा सीट राकेश पारीक ने।
जी।
तो अब दो congress का कब्जा है, चार bjp का है और दो पे बागी हैं।
कुल मिला के जी।
तो कुल मिला के मान लें कि अब तो इस सीट का झुकाव bjp की तरफ है मोटे तौर पे।
जी जी।
भागीरथ चौधरी जिनको दो बार एमएलए रहे थे, उनका टिकट काटा था विधानसभा चुनाव में, उनको टिकट दिया है bjp ने। और एक तरह से जातीय समीकरण भी देखा गया है और भागीरथ चौधरी एक सार्वजनिक जीवन के व्यक्ति थे, दो बार एमएलए रहे हुए, इसलिए उनको टिकट दिया गया। जाट राजनीति वहां पर क्योंकि काफी संख्या में ढाई तीन लाख जाट है, ये समझ के दिया गया।
जी।
लेकिन वहां पर जो लहर देखी गई थी रघु शर्मा के चुनाव में, एक तरफा एक जाति का पोलराइजेशन, वो पोलराइजेशन अगर हो गया तो तो bjp मुश्किल में आ जाएगी।
बिल्कुल।
अगर पोलराइजेशन नहीं होता है और modi modi करके लोग वोट देते हैं या bjp का कार्यकर्ता संघ का कार्यकर्ता सक्रिय हो जाता है, तो congress के लिए बहुत मुसीबत होगी।
जी। जी।
हालांकि बाबूलाल नागर जो congress के बागी थे, निर्दलीय चुनाव जीते दूदू से, वो congress का खुलकर साथ दे रहे हैं। उन्होंने बड़ी अच्छी पब्लिक मीटिंग की दूदू में।
जी जी।
और दूदू, केकड़ी और मसूदा तीन विधानसभा क्षेत्र congress के लिए इस वक्त काफी प्लस नजर आ रहे हैं, क्योंकि मसूदा में मंच पर ही bjp के प्रत्याशी के मंच पर बड़ा भारी झगड़ा हुआ, मारपीटाई हुई। नवीन शर्मा जो bjp के पहले अध्यक्ष थे ज़िले के, bjp छोड़ के चले गए थे, वापस bjp ने लिया, उनके साथ मारपीट हो गई। ज़िले में ब्राह्मण समुदाय में भी एक संदेश इस तरह का देने की कोशिश की जा रही है कि बनिए ब्राह्मण तो इन जातियों के हाथों पिटते हैं तो वो एक <laughs> पोलराइजेशन की कोशिश हो रही है।
जी। अभी एक सीन भी हुआ था ऐसे ही एक सभा के अंदर।
हाँ तो वो उसी की बात कर रहा हूँ मैं।
जी।
तो वो वो जाति पोलराइजेशन हो जाएगा तब तो congress को मदद मिलेगी, और जाति पोलराइजेशन नहीं होगा तो bjp का कर्मठ कार्यकर्ता, संघ का कार्यकर्ता, खुद जाट वोट और दो बार के इनका चुनाव का अनुभव। रिजु झुनझुनवाला बिल्कुल नए हैं, राजनीति के लिए भी नए हैं, Ajmer के लिए भी नए हैं।
जी।
हालाँकि उन्होंने काफ़ी दौरा करके, धुआंधार प्रचार करके काफ़ी कांग्रेसियों को अपने साथ लेने की कोशिश की है, लेकिन रघु शर्मा चूंकि जगह जगह पर Ashok Gaholt जी के साथ जा रहे हैं, सचिन पायलट के साथ जा रहे हैं नामांकन भरवाने के लिए, वो अब तक Ajmer में जो सांसद रहे हैं, केकड़ी से एमएलए भी हैं, मंत्री भी हैं Rajasthan सरकार में, नहीं बैठ पाए Ajmer की सीट पर टिककर। अगर रघु शर्मा टिककर नहीं बैठेंगे तो Ajmer की सीट पर congress को चुनौती देना मुश्किल होगा। रघु शर्मा और सचिन पायलट भी वहां से सांसद रह चुके हैं, जो आज उप मुख्यमंत्री हैं।
जी।
तो अगर सचिन पायलट और रघु शर्मा वहां पर समय दे पाएंगे तो रिजु झुनझुनवाला कड़ी चुनौती पेश कर सकते हैं bjp को। इन दोनों राजनेताओं के वहां पर समय देने पर निर्भर करेगा Ajmer की सीट का भविष्य। Ajmer की सीट में खास बात यह है कि bjp ने दोनों शहर की सीटें वापस जीती अच्छे बहुमत से, और उत्तर दक्षिण, और उससे लगी हुई सीट नसीराबाद और पुष्कर, वो भी bjp के पास है।
जी।
तो ये चार सीटें bjp के पास है और bjp का वहाँ नेटवर्क अच्छा है, संघ का नेटवर्क अच्छा है।
जी जी।
अब वहाँ पे थोड़ा सा ये है कि देवनानी के प्रति लोगों में पहले भी अच्छा रुझान नहीं था उनकी सीट पर, और जो नॉन सिंधी वोटर है वो तो देवनानी के साथ मतलब जाने में बहुत मुश्किल था, लेकिन चूंकि congress ने नॉन सिंधी को ऐसे को टिकट दिया था जो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाए।
जी।
रलावता जो जीसीए के छात्र संघ के उपाध्यक्ष कभी रहे हुए थे और शहर congress के अध्यक्ष रहे हुए थे, तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाए और कनेक्ट नहीं कर पाए वहाँ पर अपनी सीट पर लोगों को।
जी।
तो अब इस बार देखने को मिलेगा कि वो जब सिंधी नॉन सिंधी की बात नहीं है उस वक्त वो सीट पर कैसे वोट पड़ते हैं, क्योंकि उस पर खादिम भी बहुत हैं और दरगाह आती है तो दरगाह में काफ़ी मुस्लिम इलाका भी उसी सीट पर पड़ता है।
जी। जी।
जी
अनिल जी, मेरा एक सवाल है, जब रिजु झुनझुनवाला को टिकट मिली थी, शुरुआती दौर था, तो Ajmer में उन्हें बाहरी कहा गया था। क्या आपको लगता है जो इतना समय निकला है रिजु को Ajmer की जो जनता है उसने अपना लिया है?
देखिए, बाहरी बाहरी वाली बात अब रह नहीं गई इस देश में। modi गुजरात से जाकर बनारस में चुनाव लड़े थे, किसने कहा बाहरी? दिया कुमारी Rajasthan में जाके चुनाव लड़ रही Jaipur से, किसने कह दिया बाहरी? तो इनकी तो जो सबसे बड़ी फैक्ट्री है मयूर, मयूर सिंथेटिक्स, मयूर शूटिंग की, वो गुलाबपुरा में है।
जी।
एक नदी का Ajmer और गुलाबपुरा के बीच में एक नदी आती खाली दो किलोमीटर की, और बहुत सारे लोग जो उनकी फैक्ट्री में काम करते हैं वो Ajmer ज़िले के वोटर हैं, अजमेर लोकसभा क्षेत्र के।
जी।
इसलिए वो बाहरी वाली बात तो अब नहीं रह गई। और बीना काग भी चूंकि उनकी सास है और Rajasthan में कैबिनेट मंत्री रह चुकी हैं, दो बार वो Ajmer ज़िले की प्रभारी भी रह चुकी हैं, इसलिए Ajmer की congress को वो अच्छे से कनेक्ट कर पा रही हैं।
जी।
लेकिन जो नई पीढ़ी है जो बाद में आई, उसको कनेक्ट करना उनको थोड़ा मुश्किल पड़ रहा है।
जी।
वो रघु शर्मा, सचिन पायलट जाकर ही कर पाएंगे।